नमस्कार बहुत स्वागत है आपका 36 गर के नमबर वन बुलिटिन में आपके साथ मैं हूँ अन्शिका पाठक 36 गर में लगातार बारिश हो रही है और नदी नाले उफान पर है NMDC का डाम तूटने से बार की चपेट में किरंदूल शहर में पानी बढ़ रहा है प्रिशासन लोगों से घर खाली करने के लिए लगातार कह रहा है और साथी सुरक्षित स्थानों पर जाने के लिए कह रहा है काकेर के कई गां टापू बन चुके हैं तो कोईली बेडा के मेंड की नदी उफान पर है ऐसे में ग्रामेर सापताहिक बाजार भी नहीं जा पा रहे इधर बिलासपूर में बारिश का पानी घरों में घुस रहा है गर्याबन के मेंडपूर कला में नाला में बार आ गई है इसके साथी बीजपूर बोपाल पत्नम ब्लोक के कई इलाकों में बार के हालाद बन चुके हैं नैशनल हाइवे 163 तारला गुडा और नैशनल हाइवे 63 पर बने पुलो के उपर से पानी बह रहा है काके, दंतिवाडा, बलोदबाजार, बीजपूर की तस्वीर आप देख रही हैं जहां हर तरफ पानी ही पानी है तो काकेर में भारी बारिश की चलते नदी नाले उफान पर है कैसे कोडी नदी में कुछ ग्रामिल ट्राक्टर से नदी पार कर रही थे लेकिन ट्राक्टर बीज नदी में ही फस गया लोगों ने अपनी जान किसी तरहा खत्रे में डाल कर तैर कर बाकी लोगों की जान बचाई चत्तिस गाउट आपू में तब्दिल हो चुके हैं जिनका ब्लॉक मुख्याले और जिला मुख्याले से संपर कूट गया है मौसम भाग ने अभी दो दिनों तक भारी बारिश की चिताविनी जारी की है भारी बारिश के चलते लोगों का जरजीवन अस्त ब्यस्त हो चुका है ये देखिये ट्राक्टर कैसे पानी में फसा हुआ है चत्तिस गाउट आपू बन चुके हैं इतना जादा जल जमाओ 24 गंटे से लगातार बारिश हो रही है और अभी भी इस सिल्सिला थमा नहीं है काकेर शहर में बारिश का पानी घरों और दुकानों में घुस चुका है घरों में घुटने तक पानी आ चुका है और गली मौले की सड़के जलमग्न हो चुकी है दुकानों में पानी भरने से लाखों का नुकसान हो रहा है जल भराव से लोगों में गुसा है और दुकानदारों ने चक्का जाम कर दिया है तो दो तस्वीर है आपकी टेलिविजन स्क्रीन पर काकेर में आप देखिए दुकान से लेकर घर तक का क्या हाल है यहाँ पर एक तरफ जहां घर से पानी निकाला जा रहा है तो दूसी तरफ दुकान दारों ने चक्का जाम कर दिया है कि कोई इंतजाम क्यों नहीं है जब हर साल बारिश का यही मनजर होता है तो क्यों नहीं पहले से ही प्रशासन की तरफ से इंतजाम किये जाती है बारिश से जन जीवन बहुत ज़ादा प्रभावित हुआ है दुकान में पानी भरने की वज़े से बहुत ज़ादा नुकसान जो है यहां पर हुआ इसके अलावा आप घर देखिए ऐसा लग रहा है मानो जल महल में आ गए हैं और हर तरफ पानी ही पानी है घर में भी पानी घुश चुका है बिस्तर पर पानी है जाए तो इंसान जाए कहा लगातार हो रही बारिश से किरंदूल के निचले बस्तियों में पानी भर चुका है और लगातार हो रही बारिश से जन जीवन अस्वेस हो गया है राहत बचाओ का कामजारी है बता दे पिछले दिनों एनेमजीसी का डाम फटने से भारी तबाही हुई बारिश से लोग बहुत परिशार हो गए घरों में पानी भरा और कई महिलाओं को रेस्क्यू करके बचाया गया दंते वाड़ा में भी बरबादी का मंजर नदी तो नदी रेकिन नाले भी उफान पर महिलाओं का किसी तरह रेस्क्यू किया गया क्योंकि उफान पर यहाँ पर नदिया नजर आई ही जिसकी वज़त से जो मैदानी इलाके हैं यहाँ पर बहुत ज़दा जलस्तर बढ़ चुका है और किरंदूल क कि निचली बस्ती में भी पानी घुस गया कुछ ऐसा ही आल बलदा बाजार का भी है जहां दर्चुरा बांध तूटने से गणी शपुर गाउं में पानी घुस गया है और गाउं के रास्ते बंद हो चुके हैं ऐसे में कई लोग पानी में फस गए हैं पुलिस के जवानों ने कंधे पर बैठा कर बच्चों को बचाया है इसका एक वीडियो सामने आ चुका है जिला पुलिस SDRF और नगर सेना की टीम ने बचावकारी किया सिमगा विकासखन के गणेश पुर गाउं का ये वीडियो बताया जा रहा है बीजापुर के कई अलाकों में फिर से बार के हालाद बन चुके हैं नैशनल हाईवे 163 तारला गुडा और नैशनल हाईवे 63 पार बने पुलों के उपर से पानी बह रहा है बीजापुर का जगदलपुर से संपर्क तूट चुका है और इंद्रावती नदी का जलस्तर बढ़ने से बैरमगड में हालाद खराब हैं पचास से जादा घरों में पानी भर चुका है तो इधर पेंड्रा और जांजगीर में भी बारिश से हालाद खराब हैं पेंड्रा में कई गाओं का संपर्क जला मुख्याले से तूट चुका है और साती जावस नदी का पानी सड़क के उपर बह रहा है जांजगीर के अगर बात करें तो यहां हस्देर नदी उफान पर है और केरा जरिया में रप्ता के उपर से पानी बह रहा है यह दोनों ही तस्वीर देखकर समझ में आ रहा है कि आखिर पांच सालों का रेकॉर्ड जो तूटा है उसका अच्छा खासा असर अब मैदानी इलाकों में भी दिखाई दे रहा है खेम नारायन हमारे समधता साथ जुड़ गए हैं और हमारे साथ हमारे एक और समधता भी जुड़ गए हैं दिनेश हमारे साथ जुड़े हैं सबसे पहले खेम नारायन बारिश का सिलसिला क्योंकि बहुत ज़ादा यहां पर दिखाई दे रहा है और ऐसे ही नहीं पिछले पांच सौला को रिकॉर्ड टूटा है अच्छा खासा नजर अच्छा असर नजर आ रहा है क्योंकि काकेर जिले में चारो तरफ पानी ही पानी नजर आ रहा है काकेर जिले के जितने भी नदी नाले हैं वो इस वक्त उफान पर हैं और इस भारी बारिश से जो है काकेर सहर का भी हाल बेहाल है काकेर सहर की कई जो दुकाने हैं वहाँ पर पानी घुच जाने से जो है दुकानदार आक्रोसित नजर आ रहा है तो वहीं जो ट्राइबल कालोनी है वहाँ भी कई घरो में जो है पानी जो है जाकर घुच जया है घुचनों तक पानी है बिस्तर सोने के लिए जो है परिसान पानिया हो रही है ऐसे जन जीवन जो है लोगों का जो है उसको प्रभावित कर दिया है इस पानी ने और कहीं ऐसे भी नजारे देखने को मिल रहे हैं कि कई लोग जो है जान जोखिम में डाल कर नदी उफंती नदी नालों को भी पार करने के लिए मजबूर है और जो मौसम भी भाग है उसने भारी बारिस की चेतावनी भी दी है लेकिन जो है पानी भारी बारिस के बार भी लोग अपने आवस्यक कारियों के लिए इस तरीके से उफंती नदियों को भी पार करने के लिए मजबूर है जी बिलकुल और दिखाई भी दे रहा है तस्वीरों में कि कै ऐसे जो लोग हैं वो जान जोखिम में डाल कर एक तरफ से दूसरे तरफ जा रहे हैं। हर दिशा में जो 24 घंत्यों से बारिश जारी है और बात करें विजापूर और धंतेवड़ा जीला की तो जो लगातार बारिश हो रही है इस बारिश से जंजियों अस्क्रस्थ हो गया है और आवागमन भी बादित हो गया है। मैं आपको बताना चाहूंगा आज भहरमगड में सुबस ही हावागमन बादित था जो इंद्रवती का जो जल इसतर हो खत्रे की निसान से उपर होनी के वज़ा से बस्तियों में पानी गुल गया है कई घरों के चूले नहीं जल जले पर हालात बाद में सुदरते वे नजर आए रात की सासली भैरंगड वासियों ने जल थोड़ा कम हुआ जिसके वज़ा से मात भी बाहल हुआ जो वाड है इन वाडों में हर घर में निचले बस्तियों में पानी पहुंच चुका है क्योंकि जो पानी घुस रहा है वो लोगों की जान पर भी बात डाल रहा है कि लोग अखे जाएंट तो जाए कहां और अगर कहीं नहीं जाएंगे तो उनके लिए बहुत बड़ी उफान पर होने की वजह से ग्रामिनों को परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है बारी बारिश में एराबोर इलाके के लेंडरा गाउं में गर्ववती महिला को खाट पर लेटा कर ग्रामिनों ने तीन किलोमेटर दूर पैदल चल कर एंबुलेंस तक पहुचाया तो वहीं ग्रामिनों ने पंचैत सचिव सरपंच पर आरोप लगाते हुए बताया कि पक्की सड़क नहीं होने के कारण इसका दंश जेल रही है कई बार सड़क को लेकर ग्रामिनों ने मांग भी की थी ये हाल है गर्ववती महिला को लेकर जाने का सतीष आंडग संबादाता साजर गया है सतीष ऐसे तस्वीरे खून खौला देती है कि आखिर हमने वोट किसके लिए डाला और हमने जो उम्मीदे की क्या वो हमने गलत की है हाला कि इस मामले में क्या संग्यान लिया गया पता दूं कि तस्वीर जो है सुपमा जले के कोंटर ब्लॉक कर नक्सल पर दिलाका है एजा बोर उसके आजपास के लेंडर गाउं की तस्वीर है जहां पर तीन किलो मेंटर गर्वती मेला को खाट पर गामिल लेकर अबुलेंस तरह पूंचे तो कि इस लाके हमें लगाता है पिछल एक सब्सक्राइब से चलते जो है कई नदी नाले उफान पर हैं साथ ही कशी शरके हैं उनका बुरा हाल है वहां में आवाज ही नहीं हो पारी है वहां में फसरी है बहुत शुक्रिया सतीज जानकारी साजह करने के लिए बस्तर में लगातार बारिश से जरनों की खुबसूरती देखते ही बनती है चित्रकोट जलप्रपात के नजदीक मेदरी घूमर जलप्रपात की सुन्दर्ता देखते ही बन रही है पहाडों के बीच इस जरने को देखने के लिए परेटक पहुँचते हैं काफी उचाई से गिरता जलप्रपात परेटकों को लुभा रहा है आज तक आपने ऐसा वाटरपॉल सिर्फ सिनरी में ही देखा होगा लेकिन यह हकीकत है कि जगदलपुर का ये जो वाटरपॉल है अब अपनी खुबसूरती के लिए चर्चा में आ चुका है लगतार बारिश की वचह से जगदलों की खुबसूरती अब देखते ही बन रही है तो वहीं ये चित्रकोट का जलप्रपात है चित्रकोट का ये वाटरपॉल है जिसे देखने के लिए लोग पहुच रही है और परेटकों के मन खिल रही है बेमित्रा जिले में दर्दनाख हाथसा हुआ है यहां जहरेली गैस के चपेट में आने से तीन लोगों की मौत हो गई है दो युवक एक कुए के अंदर मोटर पंप निकालने के लिए उत्रे थे इसी दौरान जहरेली गैस का रिसाब होने लगा युवक जब काफी देर तक कुए से बाहर नहीं आये तो इलाके में हड कम मच गया फिर उन्हें बचाने के लिए तीसरा युवक कुए में उत्रा कुछ देर बाद कुए से तीसरा युवक भी बाहर नहीं आया इसके बाद आसपास के लोग फोरण मौके पर पहुँचने लगे लोगों ने देखा कि तीनों युवकों की जहरेली गैस की चपेट में आने से मौत हो गई है ग्रामिनों ने घट्टा की जानकारी फिर पुल इसको दी रायपूर में नशे का बड़ा सौदागर फरार हो गया है पेशी के लिए कोट में उसे लाया गया था पुलिस को चकमा दे कर आरोपी फरार हो गया डीडी नगर थाने से जेल गया था नशे का बड़ा सौदागर सज्जाद इसका नाम बताया जा रहा है लेकिन पुलिस को चकमा दे कर ये फरार हो गया पेशी के लिए कोट में लाया गया था इसे हलाकि पुलिस को इसने चकमा दिया और मौके से फरार हो गया यूगल तिवारी संबादाता साज़ गया यूगल कोई सुराग मिल पाया क्या आरोपी का तो यूगल ते संपक नियोपार दोबारा साधने की कोशिश करेंगे नशे का ये बड़ा सौदागर है जिसका नाम सज्जाद बताया जा रहा है इसे पुलिस ने गिरफतार भी किया था लेकिन कोट में पेश करने के लिए जब पहुची पुलिस तो यहां से वो चक्मा देकर फरार हो गया